जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं एक ऐसा Healthy क्रिसमस plum cake जिसमें न तो मैदा है, न चीनी है, न हमने alcohol यूज़ किया है और न ही अंडा यूज़ किया है। उसके बाद भी ये बहुत स्पॉन्जी और बहुत टेस्टी cake बनेगा। साथ ही बहुत ही Healthy है फ्रेंड्स, इसे डायबिटीज़ के पेशेंट भी आराम से खा सकते हैं। तो चलिए फिर फटाफट बना लेते हैं। मैं हूँ एकता और आप देख रहे हैं cooking logic. आज के इस fruit cake को बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे गुड़, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कि हम Healthy cake बनाने वाले हैं तो हम यहाँ पर चीनी नहीं लेंगे, उसकी बजाय गुड़ लेंगे। अब हम गुड़ को मेल्ट करने के लिए आधा कप गर्म पानी लेते हैं, जिससे गुड़ आराम से पिघल जाएगा। यहाँ पर मैंने एक कप गुड़ लिया है, क्योंकि cake थोड़ा मीठा ही अच्छा लगता है, इसलिए आप एक कप ही लें। तो अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अगर मिक्स करने में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है तो आप हाथ से इसे मैश कर सकते हैं, बहुत आराम से ये मैश हो जाएगा। ये देखिए गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है। उसके बाद हम इसमें डाल लेते हैं ड्राई फ्रूट्स। जो भी आपके पास घर में अवेलेबल हो आप उसे डाल सकते हैं। ब्लैक किशमिश ज़रूर डालें, क्योंकि Plum cake में ब्लैक किशमिश ज़रूर डलती है। इसके अलावा यहाँ पर मैंने डाले हैं काजू, बादाम, येलो किशमिश, खजूर और थोड़ी सी टूटी फ्रूटी। टूटी फ्रूटी भी आप अलग-अलग कलर की भी डाल सकते हैं। मेरे पास रेड कलर की थी इसलिए मैं रेड कलर की डाल रही हूँ। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा कप ऑरेंज जूस। अगर आपके पास टेट्रा पैक ऑरेंज जूस है तो आप उसे ही डालें, अगर नहीं है तो घर में संतरे होंगे, आप उससे जूस निकाल सकते हैं और उससे भी cake बना सकते हैं। अब इसे हम ढककर अभी तो एक घंटे के लिए रख रहे हैं, लेकिन अगर आपके पास टाइम है तो आप 24 आवर्स के लिए इसे ज़रूर रखें। इससे क्या होता है, जो ड्राई फ्रूट्स होते हैं वो अच्छी तरह फूल जाते हैं और cake का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। यहाँ पर हमारा एक स्टेप कंप्लीट हो गया। अब हम दूसरे स्टेप की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हम लेंगे एक बोल में दो चम्मच दही और आधा कप दूध। हमें बटर मिल्क बनाना है तो ये लीजिए, बस इसे मिक्स करेंगे अच्छी तरह और बटर मिल्क तैयार हो जाएगा। अगर आप चाहें तो मार्केट का बटर मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम लेंगे cake टिन। cake टिन को आप पहले ही लें और इसे अच्छी तरह से बटर पेपर लगाकर तेल से ग्रीस कर लें ताकि cake नीचे की तरफ ना चिपके। साइड में लगाने की ज़रूरत नहीं है, साइड में वैसे भी cake अगर अच्छे से बनाओ तो नहीं चिपकता। ये देखिए बटर पेपर को अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब कुकर को हम प्री हीट करने के लिए चढ़ा देते हैं एक स्टैंड लगाकर, लेकिन कुकर के ढक्कन में गैसकेट नहीं लगी होनी चाहिए और कुकर की सीटी भी नहीं लगी होनी चाहिए। जब हम cake बनाते हैं तो गैसकेट और सीटी दोनों निकाल देते हैं। अब इसे 10 मिनट के लिए हम प्री हीट कर लेते हैं। तब तक हम ऑरेंज जूस की तरफ चलते हैं। ये मैंने एक घंटे पहले भिगोया था, ये देखिए ये अच्छी तरह से भीग चुके हैं। अब हम इसमें मिलाएंगे वन फोर्थ कप ऑयल। इससे ज़्यादा क्वांटिटी में आपको ऑयल नहीं मिलाना है। पहले भी cake बनाते टाइम मैं बता चुकी हूँ, क्योंकि अगर आप ज़्यादा ऑयल मिला देंगे तो cake ख़राब हो सकता है। अब हम इसमें मिलाएंगे ड्राई इंग्रेडिएंट्स, जिसके लिए हम इसके ऊपर छलनी रख लेते हैं।
अब इस Healthy Plum Cake को बनाने के लिए हम लेंगे आटा। यहाँ पर मैंने मैदा यूज़ नहीं किया है, डेढ़ कप मैंने आटा लिया है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे तीन चम्मच दूध पाउडर, मतलब मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर आप ज़रूर डालें, इससे cake का टेस्ट बहुत अच्छा आता है क्योंकि हमने यहाँ पर आटा यूज़ किया है, मैदा यूज़ नहीं किया है। इसके बाद हम इसमें डालते हैं सिनेमन और कार्डेमन का पाउडर, जिसे थोड़े से कोको पाउडर में मैंने मिक्स कर लिया था। और इसके बाद हम इसमें डालते हैं वन फोर्थ चम्मच सौंठ पाउडर या जिंजर पाउडर। थोड़ा सा हम जायफल को किस कर डालेंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है क्योंकि ये क्रिसमस Plum Cake है और इसमें ये चीज़ें ज़रूर डलती हैं। तो आप एक बार डालकर ज़रूर देखें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब हम इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं और फिर इसे छान लेते हैं। आज हम इस cake को कुकर में बनाने जा रहे हैं। अगर आप चाहें तो इसे कढ़ाई में या फिर ओटीजी में भी बना सकते हैं। ये देखिए, जो इस टाइप के छोटे-छोटे कण बच जाते हैं उसे हम अलग कर देते हैं। अब इस बैटर को हमें एक ही डायरेक्शन में और कट एंड फोल्ड के मेथड में मिक्स करना है। बैटर अभी गाढ़ा है, इसलिए हमने जो बटर मिल्क बना कर रखा था उसे हम थोड़ा-थोड़ा इसमें मिक्स करेंगे। इस समय हमें बहुत ध्यान रखना है कि बैटर पतला नहीं करना है। जितनी कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा रही हूँ बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल वही कंसिस्टेंसी आप रखें। इससे क्या होगा, जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो पूरे cake में रहेंगे, नहीं तो अगर आप पतला कर देंगे तो ड्राई फ्रूट्स नीचे की तरफ बैठ जाएंगे। थोड़े से मोटे-मोटे ड्राई फ्रूट्स मैं इसमें और ऐड कर रही हूँ क्योंकि क्रिसमस Plum Cake जो बनता है उसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स डले होते हैं। अगर आप घर के लिए बना रहे हैं तो कोई ज़रूरी नहीं है, आपके पास जितने ड्राई फ्रूट्स हों आप उतना डाल सकते हैं। ये जो छोटे-छोटे tips हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी चीज़ को परफेक्ट बनाने के लिए, तो इसलिए कहा जाता है कि वीडियो को पूरा देखें बिना skip किए, ताकि आपको बताए गए एक-एक tips आप जान सकें। अब हम इसे कट एंड फोल्ड के मेथड में मिक्स कर लेते हैं। लास्ट में हम डालेंगे एक चम्मच बेकिंग पाउडर और आधा चम्मच सोडा। ये वही चम्मच है जिसे हम घरों में यूज़ करते हैं। इसे एक्टिवेट करने के लिए अब हम डालेंगे दो चम्मच बटर मिल्क। अब हमें सिर्फ इतना ही इसे मिक्स करना है ताकि सोडा और बेकिंग पाउडर अच्छे से इस बैटर में मिक्स हो जाए। बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है। ये देखिए, सोडा और बेकिंग पाउडर मिक्स हो गया, बैटर बिल्कुल तैयार है। अब फटाफट से हम cake टिन में इस बैटर को डाल लेते हैं। इस समय हमें बहुत ज़्यादा लेट नहीं करनी है, फटाफट हमें इसे डालना है। जब भी आप किसी बर्तन में cake बनाते हैं तो उस बर्तन का आधा पोर्शन ही बैटर से भरें। यहाँ पर बैटर थोड़ा ज़्यादा हो रहा था, मैंने डाल दिया, लेकिन आप ये गलती ना करें क्योंकि हम कुकर में cake बना रहे हैं और कुकर में सीटी की जगह पे थोड़ा सा इसे फूलने में प्रॉब्लम जाती है। उसके बाद हम इसे थोड़ा सा टैप करेंगे और इसे ऊपर से थोड़ा सा गार्निश कर लेते हैं। बैटर अगर गाढ़ा नहीं होगा तो ये सारे ड्राई फ्रूट्स अंदर चले जाएंगे, लेकिन बैटर हमने गाढ़ा रखा है तो कुछ ड्राई फ्रूट्स ऊपर की तरफ रहेंगे, सारे अंदर नहीं जाएंगे।
इसके लिए मैंने गार्निश करने के लिए मैंने यहाँ पे काजू, ब्लैक किशमिश, बादाम, येलो किशमिश ली है और रेड चेरी ली है। अगर आप चाहें तो कुछ और ड्राई फ्रूट भी ले सकते हैं। अब हम इसे फटाफट से कुकर के अंदर रख देते हैं और इसे 50 से 60 मिनट तक सिम पर, बिल्कुल लो फ्लेम पर हम इसे बेक होने देते हैं। 60 मिनट आराम से लग जाएगी फ्रेंड्स। और उसके बाद आप देख सकते हैं cake बिल्कुल रेडी है। अब हम इसमें सिलाई डालकर भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा, मतलब कि cake बिल्कुल रेडी है और अंदर से बहुत अच्छे से सीका है। थोड़ी सी हम टूटी फ्रूटी ऊपर से और डाल लेते हैं। ये येलो कलर की डाल रही हूँ, अगर आपके पास ग्रीन कलर की तो आप वो भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी ब्लैक किशमिश भी डाल रही हूँ। जब भी आप cake को गार्निश करने के लिए ड्राई फ्रूट्स डालते हैं तो cake जब गरम-गरम हो तभी डालें, ठंडे होने के बाद न डालें। अब cake को अच्छी तरह से हम ठंडा कर लेते हैं। cake को बहुत अच्छे से ठंडा करना है हमें, उसके बाद ही इसे पलटना है। अब हम cake को साइड से चाकू की मदद से अलग कर लेते हैं। वैसे अलग करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये पहले ही अलग हो चुका है। अब इसके ऊपर हम एक प्लेट रखेंगे और इसे उल्टा कर कर पलट लेते हैं। थोड़ा सा हम ऊपर से टैप कर लेते हैं ताकि cake आराम से प्लेट पर आ जाए। पलटने के बाद आप देख सकते हैं बटर पेपर कितनी अच्छी तरह अलग हो गया। स्पॉन्ज भी आप देख सकते हैं बहुत अच्छा स्पॉन्ज आया है। इसे काट कर भी मैं आपको दिखाऊंगी। बहुत स्पॉन्जी, बहुत सॉफ्ट cake बनकर रेडी हुआ है और टेस्ट में भी बहुत अच्छा है। एक बार आप ट्राई इसे ज़रूर करिए। ये देखिए काटने में ही आपको समझ में आ जाएगा कितना सॉफ्ट है। काटने से ही इसके टुकड़े अलग हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना है। अगर आप आटे और गुड़ से सिंपल cake बनाना चाहते हैं तो बिल्कुल बना सकते हैं। उसमें ये ड्राई फ्रूट्स मत डालिए, बाकी सारे इंग्रेडिएंट डालिए, cake आपका बहुत शानदार बनेगा। मैं आपको इसे दबा कर दिखाती हूँ कि कितना अच्छा स्पॉन्ज आया है। अगर आपको कोई भी परेशानी आती है तो आप मुझे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगी। ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल पर बने रहने के लिए इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। जो भी नोटिफिकेशन आता है वो आपको मिले, इसके लिए बेल आइकन ज़रूर दबाइए। इसी के साथ हम मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.